हेलो फ्रेंड्स, तो आज की मेरी रेसिपी है डेजर्ट की, जो कि मैं बहुत ही टेस्टी बनाने वाली हूँ। ओनली थ्री इंग्रेडिएंट से बहुत ही टेस्टी से हमारा डेजर्ट बनके तैयार हो जाएगा, जिसको हम ब्रेड और दूध और कस्टर्ड से बनाने वाले हैं और बहुत ही जल्दी से झटपट से बनने वाला स्वीट रेसिपी है दोस्तों। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लेटेस्ट वीडियो को पाने के लिए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है कच्चा दूध और ये फुल क्रीम Milk लिया है मैंने, और यहाँ पर मैं थोड़ा सा आधा कप के करीब मैं इसको निकाल लूँगी, बाकी को हम पैन में ही छोड़ देंगे। तो यहाँ पर हम दो चम्मच ले लेंगे कस्टर्ड पाउडर, जो कि मैंने वनीला फ्लेवर के ले लिया है, और इसको डाल के अच्छे से दूध के अंदर मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसको तुरंत हम जो पैन में हमने दूध छोड़ा है ना, उसी में हम इसको सारे को मिला देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे, कम से कम मैं इसमें दो से तीन चम्मच इसमें चीनी डाल दूँगी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर कर सकते हैं। अगर लाइट लेते हैं तो दो चम्मच डाल दें। और बस इसको मिक्स करके अब हम इसको गैस पे रख के इसको पकाएंगे। फ्लेम यहाँ पर आप मीडियम ही रखना और इसको लगातार इस तरह से चलाते रहेंगे। तो इसको कम से कम तीन चार मिनट तक इस तरह से ही चलाएंगे और फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। और ये देखिए गाढ़ा हो गया है हमारा दूध, बस इतना ही रखना है। और फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद तुरंत इसको ठंडा करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसमें आधी चम्मच डालूंगी Vanilla Essence, तो इससे और भी अच्छा फ्लेवर आएगा। वैसे तो वनीला कस्टर्ड है ही, लेकिन इसमें थोड़ा सा और डाल देंगे तो और अच्छा टेस्ट आ जाएगा। तो फ्लेम से उतारने के बाद इसको ठंडा कर लेंगे और इसमें मैं आधा कप डालूंगी फ्रेश घर की जो मलाई होती है ना, वो मैं मिला दूँगी इससे। इससे हमारी जो है ना दूध और भी गाढ़ा हो जाएगा, तो इसका फ्लेवर एकदम आइसक्रीम जैसा हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, अब हम लेंगे, हमने यहाँ पर जो है ना इलेक्ट्रिक बीटर का इस्तेमाल नहीं किया है। कभी-कभी क्या होता है किसी के पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं होता है तो वो ये चीज़ें बना नहीं पाते। तो आप इस तरह का बिस्कर ले लीजिए जो इस आपके घर में हमेशा रहता है। और आप देख रहे हैं ना, मैंने नीचे एक बाउल में पानी भर के और फिर इसके ऊपर ये पैन रख के फिर इसको मैं अच्छे से इसको बीट कर रही हूँ। जैसे क्या होगा कि अगर हम पानी के ऊपर इसको रखेंगे तो ये जल्दी से ठंडा हो जाएगा, इसकी जो हीट है ना वो निकल जाएगी और ये ठंडा होते ही बहुत ही जल्दी से ये धीरे-धीरे गाढ़ा होने लगता है। और आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छे से ये फ्लफ़ी भी हो गया है। तो झाग बन चुके हैं और ये गाढ़ा हो चुका है, बिल्कुल आइसक्रीम जैसा लग रहा है बिल्कुल। और यहाँ पर मैं ले लूँगी बर्फ़ी। तो ये मेरा घर में बर्फ़ी पड़ी हुई थी। आपके पास अगर कोई भी मिठाई है ना तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरह की मैंने बर्फ़ी ले ली है जो कि मेरी रखी हुई थी। तो मैं यहाँ पर जो है ना इनको अच्छे से एक बाउल में मसल लूँगी।
और डाल लूँगी, चार पांच पीस में ले लूँगी। अगर आपके पास मैं एक और ऑप्शन देती हूँ, अगर आपके पास कोई भी मिठाइयाँ नहीं भी है ना तो एक अच्छा ऑप्शन है, इसमें मैं थोड़ा सा दूध डाल के इसको सॉफ्ट होने के लिए रख दूँगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इसकी जगह अगर आपके पास Milk पाउडर है तो दो तीन चम्मच आप Milk पाउडर ले लीजिए और एक चम्मच उसमें आप पिसी हुई चीनी मिला के और दूध में डाल के इस तरह से उसका पेस्ट बना सकते हैं। जैसे ये बना लिया है ना मैंने, इसी तरह से आप भी बना सकते हैं अगर आपके पास कोई बर्फ़ी या मिठाइयाँ जो भी नहीं हैं तो। तो ये आपको सेकंड मैंने ऑप्शन दे दिया है। और इसको ये देखिए अच्छे से जो है ना सॉफ्ट हो चुका है, पेस्ट जैसा बन गया है हमारा बर्फ़ी का। और इस तरह से हम ले लेंगे ब्रेड की स्लाइस, क्योंकि हम इसको ब्रेड से बना रहे हैं ना, तो ये अब हम इसके कोने काट लेंगे, चारों कोने इस तरह से हम काट लेंगे ब्रेड के। तो यहाँ पर मैंने वीडियो थोड़ी सी फास्ट कर दी है जिससे कि आपको देखने में जो है ना प्रॉब्लम ना हो। और ये जो कोने हैं ना ब्रेड के क्रम्स बना लें इसके, इसको वेस्ट ना होने दें। और अब हम जो हमने बर्फ़ी का पेस्ट बनाया है ना, तो इसको एक चम्मच ब्रेड की स्लाइस पे डालेंगे और इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। इसके ऊपर हम बादाम और पिस्ता बारीक कटा हुआ हम इसके ऊपर लगा देंगे और दूसरी स्लाइस को इसके ऊपर ही लगा के इस तरह से दबा देंगे और फिर इस हम इसके स्लाइस काट लेंगे। तो ये हमारी ब्रेड की स्लाइस तैयार है। अब हमें लेनी है एक ट्रे और उसके ऊपर हम ये सारी स्लाइस इस तरह से रखेंगे। आपके घर में कभी भी अचानक गेस्ट आ जाते हैं, इस तरह से आप बनाएं डेजर्ट जो कि बहुत ही सुंदर लगता है, बहुत ही एकदम शाही टुकड़ा लगता है बिल्कुल। या फिर कह लीजिए आपके जो आप रस मलाई खाते हो ना, बिल्कुल वैसे ही फ्लेवर आएगा इसमें। और ऊपर से इसके ऊपर जब हमारा दूध वो ठंडा हो गया है ना, ठीक से सारी ब्रेड के ऊपर हम इस तरह से इसको डाल देंगे। तो जब ये ब्रेड जो है ना इस दूध को शोक करेगी और ये ब्रेड जो है ना बहुत सॉफ्ट हो जाएगी और उस टाइम इसको खाएंगे ना, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, ट्रस्ट मी। और ये देखें इस तरह से हमने डाल दिया है। अब क्या करना है, यहाँ पर मैंने केसर ले लिया है दूध में भिगो के, तो ऊपर से जो है ना सारे ब्रेड की स्लाइस के ऊपर इस तरह से हम केसर का दूध डाल देंगे। तो इससे जो है ना कलर और भी सुंदर हो गया, टेस्ट भी आ गया इसमें और देखने में कितना यम्मी लग रहा है ना। तो बस आप भी इसी तरह से बना लीजिए। कभी भी एनी टाइम आपका जब भी मीठा खाने का दिल करे या फिर अचानक गेस्ट आ जाएं, तो इस तरह से आप एक बहुत ही सुंदर सी और यम्मी सी डिश तैयार कर सकते हैं। तो ये हमारी रेसिपी एकदम तैयार है दोस्तों। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए और फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो please subscribe to my channel. Thanks for watching my video.